बिस्मिल्लाह रमान रहीम असलाम लेकूम जी सुईट सिस्टर्स कैसे हो आप सब जी जनाब मैं आज आपके लिए एक ऐसा लुक करने वाली हूं यह आप ईद पे करेंगी एक्चुली यह जो लुक कर्षा है यह आपके हर कलर के ड्रेस पर बहासानी आप इसे कर सकती हैं चाहे आपका ड्रेस पेंग कलर का हो चाहे पिछ कलर का उअच्मि дол कलर का हो थाए क letsALK है। हैं तो आप इतनी गर्मिय में हैं आपको बहुत सबूर साथ स्मोऴ के लुक करने के ज़रत नहीं है आप ब्लैक ड्रेस पे भी यत मएक crafting injection कर सक्ती हैं बहुत जल्दी होने वाला और बहुत असानी से listen पाइगे तो जनाब शुरू करते हैं अपना मेकप सबसे पहले मैंने इस तरह के एक ब्रेश लिया और मैं इस पर पिंक कलर का शेड अप्लाइग करूंगी इसकी हल्प से और कॉर्णर से मैं स्ट्राइट ले रही हूं और इसको भी अंदर की जाने अप्लाइग करूंगी क्रीज एरिया तक ठीक है अच्छा ये कलर मैं आपको इसलिए कहूंगी लेने के लिए अगर आपको ब्लू कलर है सुर्माई कलर है यानि के ग्रे है अस्मानी है तो आप उसी कलर का अगर आप शेड लगाएंगी न तो उत इतके दिन इतके दिन आपको अगर आप इस तरह का शेड यूज करती न पिंग तो इसमें आपका चेरा बहुत खिला खिला लगेगा ठीक है यह देखें यह इस तरह से मैंने किया अभी जो सेंटर का इलाका वाकी है यानि कि हमारा जो लीड एरिया है इस पर हमने करना है ग इत्यालिक गोल्डन शेड हमने इसको अपलाई करना है ठीक है जी अच्छा फर्स करें आपके ड्रेस में गोल्डन शेड है ही नहीं तो भी आपने इस तरह से शेड लिया पिंक और आपने सेंटर में आपने सिल्वर शेड अपलाई कर देना है जहां पे मैं गोल्डन शेड apply कर रही हूं जिस सरा से मैं कर रही हूं ठीक है अब मैं इसे finger के help से भी करूंगी ओके जी यह देखें अच्छा यह हो गया अब मैंने क्या करना है मैंने gel liner लिया मैंने यह चोटा सा cut brush लिया इसके help से मैं अब अपना liner भी apply करूंगी hand to hand अच्छा यह तो मैं आपको make up दिखा रही हूं सिखा रही हूं ठीक है दोस्तों तो इसमें मैंने lashes लगानी है मगर आप अपने घर पर है इट वाले दिन जहेर सी बात है आपने दिन में lashes तो नहीं लगानी या अगर लगानी है तो लगा लें बट जादा तर यहीं होता है कि हम lashes apply नहीं करते हैं लेकिन आप ने इस पर खूब अच्छे से भर भर के mascara ज़रूर लगाना है ठीक है mascara मैं तो कहती हूं बगर mascara के मैकप बिल्कुल ही मुझे अधूरा लगता है आप अपने कमेंट्स में मुझे बताइएगा कि आपको मैकप में कौन सा बहुत अच्छा लगता है लिप्स्टिक पसंद है mascara पसंद है liner पसंद है देखें जब हम आई मेकप कर रहे होते हैं तो liner और mascara must हो जाता है क्या कहेंगी आप बताइएगा मुझे जरूर अपने message में अच्छे जनाब देखें आप चाहें तो अपना makeup यहीं पर बिड़न कर सकती है ठीक है यानि आपने अपने lashes पर खूब अच लगा लीजे या अगर आप काजल नहीं लगाना चाहरी है तो आप वाइट पेंसिल लगा लीजे आखो की नीचे भी यहीं पिंक शेड में दे रही हूं कि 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 सेम हमने डोनों तरफ यही करना है अच्छा दोस्तो इसमें किसे कसीम कोई ग्रेटर वगारा नहीं अप्लाई किया इस तरह का यह मैंने कोई सभी metallic liner कुछ भी मैंने अप्लाई नहीं किया अब इसको मैंने simple भी रखना है और थोड़ा सा आपको इसे इत के लिहाद से भी रखना है ठीक है अच्छा इससे यह ह कि जब हम अपना मस्कारा कर लेंगे फिर इसके बार आपने क्या करना है आपने अपना फेस मैकप करना है गर्मिया बहुत पढ़ रही है गर्मियों के लिहाद से ही मैकप कीजिएगा दोस्तों गोला गंडा मत बनियेगा मेंस के अगर आपकी स्किन बहुत जादा ही वाली है तो आपने अवाइट करना है आपने बहुत जादा बेस नहीं लगाना है अच्छा उसकी जगा पर हम क्या लगाएंगे इसका वीडियो में आपको इंशाल्ला ताला कल दूँगी सही है ना यह मैकप आप जरूर कीजिएगा लेकिन अगर आप इतनी गर्मियों में बेस मेर लगाना पसंद करती हैं तो हम क्या लगाएं इसका वीडियो में इंशाल्ला कल शाम अफ्तार के बाद आपको मैं एक वीडियो दूँगी वह आप जरूर देखिएगा अफ्तार के बाद इस वीडियो को तो आपको यह क्लियर हो जाएगा कि हम गर्मियों में बेस की जगा पर क्या यूज करें जो हमें क्या कहते हैं इंस्टेंट हमें वाइटिंग भी देगा ग्लॉइंग भी करेगा हमारे स्कीन को और हमारे मैक अप को भी बहर अच्छा दिखाएगा ठीक है अब इस दोरान जनाब मेरी लाइश हो गई है ड्राइट तो मैंने क्या करना है पाथ सेकेंड तक आपने उसको भुटर करना है ताकि वो स्की हो जाए फिर उसके बाद आपने लैशेच अप्लाई निया ऐस अब यह डिकेंड़कर आप Aí क्या चाहती है ऑप मज़ीद लाइनर लगाना चाहरी लगा लेंखेंगा थाटी ा अगर आप मैं इस पे लगा रह लाइनर जरूर लगाना है बगर लाइनर के तो मसा नहीं आएगा भई हम मैक आई मैक अप करें उसमें लाइनर और मसकारा ना हो अरे भई ऐसी तो गलती नहीं कीजिएगा आप लोग ठीक है ना लाजमी लगाईएगा तो देखें यह मैक अपको कितना हो अच्छे से हो गया अब मैं यह आपको बताने वाली हूँ ना इंशाल्ला कल की वीडियो आप मिस मत कीजेगा इंशाल्ला कल मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसी प्रोडेक्ट जो हम गर्मियों में यूज कर सकते हैं बासानी मेरी तरह वह सारी बेहन हैं जिनकी स्किन बहुत जादा आईल है क्योंकि सारसी बारी एकलNews के दिन हम अपने आपको नहीं कि देखेंगी तो हम आने वाले मेहमान हमारवाइं क्या सोचेंगे ठीके आ तो आपने अपने अपको लाजमी उबसूरत बनाना है प्राइमर से यह होता है कि हमारी प्राइमर प्राइमर से यह होता है कि यह हभाख है शुल में प्राइम प्राइमर की और में म oh yeah उसके बाद आपने अपने से अपने लिप्स्टिक लगानी है और आपने हो जाना है रेडी ठीक है और आपने रेडी होकर अपने महमानों को वेलकम करना है लाजमी ठीक है ना अच्छे से तयार होके खुब खुबसूरत बनके और खुब अच्छा सा आपने अपना लुक क्रियेट करना है लुक क्रियेट करके ही देखें आप जब कुछ भी नहीं करना है बस हमने अपने आपको इसी तरह से रेडी करना है रेडी करके हमने कुछ चीज़ें ऐसी होती है दोस्तों कि हम उनको क्या करते हैं जब यूज कर रहे होते हैं तब हमें उनकी बैनेफेट्स पता चलती है कोशिश किया करें कि अपने आपको अच्छे से तयार रखें इत के दिन और फिर इंशाला आपकी इत कैसी गुजरेगी कैसी गुजरी मुझे ज़रूर बताइएगा आप सबने अपनी शॉपिंग तो करी लियोगी मेरी तरह लेकिन और सो मैं शॉपिंग पर इतना नहीं जात मेरी पसंद होती है तो जो भी मुझे लाकर देते हैं मैं खुशी-खुशी पहनती हूं मुझे उनकी च्वाइस बहुत अच्छे लगते है और जिसको पहन के दिखाना है उसे अच्छे लग रहे हैं बस काफी है किसी को लगे ना लगे मैं बाकी सब की मैं आटेंशन नहीं मेरे हजबन को अच्छे लग रहे है इनाफर काफी मेरे लिए बहुत वेवल गे और इसके लावा मैं अपनी जो मैं इत की तयारी ना दोस्तों मैं रमजान में बजारों के चक्रों कर मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है मैं शबरात में ही मैंने अपनी सारी तयारी कर ली अब बच्चों के तयारी है यानि मेरे मर्यलापर बेते हैं तो मेरे बच्चों के चौपिंग है वो मैरे हस्बन मेरे बच्चे में की करेंगे कूंकिम्जे रमजान में ब máxim mahrad जाओं मुझे पसंद भी नहीं है तो चले जनाब आप भी अपने experience बताएगा कि आपके शपिं आब सकते क्यार